सभी को जय हिंद। <clears throat> आज एक विशेष वीडियो लेके आप लोगों के सामने आया हूँ। उस पर जाने से पहले उससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स जो सच्चाई मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। जैसे सभी को पता है, मैं बार बार कहता हूँ मैं वीडियो में, हम मैं जो है पिछले पंद्रह पंद्रह साल से जो है इसमें एंगेज है, जिस जो हम काम कर रहे हैं वेलफेयर के बारे में, और दस साल हुआ एसोसिएशन बने हुए। जैसे दसवां AGM हमारे सुकुना में 10 नवंबर को हो रहा है। इससे पहले देखिए जो पाँच साल का जो पीरियड था जिसमें एसोसिएशन बना नहीं था, और उस वो वो पीरियड था जिसमें प्रसन्ना यानी कि मेरी जो पत्नी है वो स्टेनोग्राफर थी, देखिए उन्होंने काफ़ी अच्छा डेडिकेशन से काम किया था, जिसके चलते कई सारे काम हमारे हुआ। और मैं बार बार कहता हूँ उनका जो मरणोपरांत में जो वीडियो दिया था, जिसको अभी रिपीट किया था मैंने कुछ छः सात महीने पहले, कि उनका जो डेडिकेशन जो है काफ़ी हमें मदद मिला था एसोसिएशन को खड़ा करने के लिए भी। खैर इसी वजह से जब उनका मौत होता है 5 अगस्त 2021 को, तीन यानी तीन साल हो गया पहले, दिल्ली का जो AGM में हमने एक प्रपोजल लाया था जनरल कार्निक सर सभी से कंसल्ट करके, Prasanna Kumari memorial award for excellence, एक साल हमने दिया। उसके बाद ऑब्जेक्शन करने आए। ऑब्जेक्शन भी जो है उन लोगों ने किया था जिन्होंने एसोसिएशन के बारे में कोई उनकी जानकारी कम थी, जो कि पिछले दो तीन साल या चार साल में एसोसिएशन ज्वाइन किया था, और उनका जो नेगेटिव एटीट्यूड के कारण उन्होंने जो है ऑब्जेक्शन किया। और ऑब्जेक्शन भी स्वाभाविक था क्योंकि उनको पता नहीं था कि जो एसोसिएशन में कार्रवाई कैसे हुई, उनका क्या कंट्रीब्यूशन था। उनको केवल ये जानता था कि ये तुलसी नायर का औरत है और तुलसी नायर जो है उनकी जो है काफ़ी आगे ले जाना चाहता है, अवार्ड की भी घोषणा कर दिया है। लेकिन आज जो है देखिए, हमारे आप सभी को पता है पिछले साल ही हमारे जो लाइफ टाइम मेंटर का देहांत हुआ था सुशील कुमार सर, जो कि प्रसन्ना कुमारी से भी एक बेहतर कैंडिडेट है, जो इस अवार्ड उनके नाम में लाने के लिए जो हमने लगभग तय कर लिया है। इसका प्रपोज जो है दसवां AGM में हम डिस्कस करेंगे। यह जो रहेगा देखिए नाम इनका general Sushil Kumar memorial award for excellence, यह है आज का विषय। और विषय में जाने से पहले आप सभी को पता है देखिए कितने महान व्यक्तित्व का एक आ, मतलब क्या कहते हैं ऑनर था सुशील कुमार सर। जब सर्विस में थे तब भी मैंने उन उनका उनको देखा है। जब जैसे मैं बताता हूँ फोर्टीन आसाम राइफल में जब वो आए थे, मैं उनका दरबार परेड अटेंड किया था। और मैं खुशनसीब समझूंगा मुझको कि जब मैंने एसोसिएशन बनाने के बाद जो है जब आर्मी ऑफिसर का सर्च करना शुरू किया तो मुझे पाया उनका contact number general Sushil Kumar sir का। और मैंने बताया हूँ पहले वीडियो में, मेरे जो सेक्रेटरी हुआ करता था warrant officer R M Rampat ji, जो स्वर्गवास हो चुका है, वह उनके बंगले में गया और सर ने जो है लगभग एक महीने सॉरी एक घंटा मेरे से बात किया। इतना प्यार से बात किया जैसे कि कोई फैमिली परिवार के जो सदस्य गुम हो जाता है, जब मिलने के बाद जो खुशी होती है, लगभग उसी प्रकार से उन्होंने मुझसे बात किया।
और मरने तक सर जो है हमारा लाइफ टाइम मेंटर था। तो उनके नाम पर हम एक अवार्ड की को प्रपोज हम करेंगे टेंथ AGM में। और ये जो वीडियो में आप लोग इनकी कमेंट देना देखिए। और मुझे अच्छी बात हुई कि उनका एक ADC जो कैप्टन सर थे उस वक्त, सुशील कुमार सर का जो ADC, उनका एक आर्टिकल मुझे मिला है जो मैं आप लोगों को पढ़ के बताऊंगा, हिंदी अनुवाद भी करूंगा। उसका टाइटल है लॉयल्टी टू द ऑर्गेनाइजेशन। ये जो है जनरल सुशील कुमार सर इतने लॉयल थे देखिए ऑर्गेनाइजेशन के लिए, जैसे असम राइफल में आके, अब मैंने कई बार बताया भी है आईएमए का जो मोटो के बारे में, यानी कि जो पर्सनल जो कमांड करते हैं उसको जो है सेकंड प्रायोरिटी देना चाहिए, जबकि कंट्री फर्स्ट होता है। The man you command come next, your own comfort, ease and welfare come last, always and every time, जो आईएमए में जो लिखा हुआ है मोटो, उस प्रकार का हंड्रेड परसेंट फॉलो करता था। देखिए यह मैं बताऊंगा, ये उनका ADC सर ने लिखा है छोटा सा आर्टिकल। वो बताते हैं कि जो जनरल सुशील कुमार का जो समय था उसको कहते थे golden era of Assam Rifles. दो साल तीन महीना उन्होंने यहाँ पे काम किया था एज ए डीजीआर। और ये ऑफिसर बताते हैं, as a young captain I reported with mixed feelings, but I had the moral support from Major R P Malhotra, late Brigadier Malhotra, to guide me. ठीक है ना, जो उन्होंने ज्वाइन किया बहुत मतलब हेजिटेशन में था कैप्टन साहब, उनको वो कभी देखे नहीं थे होंगे शायद सुशील कुमार सर को। इलेवन जी आर के थे और सुशील कुमार सर भी इलेवन जी आर के थे। और एक कैप्टन साहब जब शिमला में पोस्टेड था तब उनको बताया गया था कि आपने ADC बन के जाना है शिलोंग D G R जनरल सुशील कुमार के साथ। उसने लिखा है देखिए, during my tenure I learn a lot from the general. क्या क्या सीखा है उन्होंने, बहुत सारे सीखा है। नंबर वन क्या था वो, do not leave any task unfinished. कोई भी टास्क जो जो है अनफिनिश्ड किए हुए उसको छोड़ना नहीं है, यानी कि कंप्लीट करना है। देखिए इसके लिए क्या करते थे general Sushil Kumar sir, a big black steel box at the end of the day full of files would be carried to the house and the box carried back next day all cleared in spite of the evening engagements almost daily. उस वक्त क्या होता था, जैसे ऑफिस में बैठते थे जनरल सुशील कुमार सर, शाम हो जाता था, तब जो भी पेंडिंग फाइल है वो बॉक्स में रख के घर पे भेजा जाता था। और दूसरा दिन जो है कंप्लीट देखने के बाद वो फाइल बॉक्स कहाँ आता था, ऑफिस में। जबकि जनरल साहब का और भी एंगेजमेंट होता था शाम को, इतने एंगेजमेंट होने के बावजूद कोई भी फाइल को अनफिनिश्ड छोड़ता नहीं था, जैसे बैंक में काम होता है उसी प्रकार। Do not hesitate in dealing directly with even a junior if he is in know how of a case. उनका एक था, देखिए छोटे जो रैंक के जो छोटे कर्मचारी था उनसे भी वो कांटेक्ट करता था यदि वह जो है वो फाइल के बारे में या कुछ मैटर के बारे में अच्छा जानकारी रखता हो। उस वक्त कहा जाता था, देखिए, It was a common practice in the M H A M H A में एक कॉमन प्रैक्टिस हुआ हुआ करता था that when General Sushil Kumar visited Delhi to expedite the cases, the civilian clerks would be sitting with AR case files and would say, today General Sahib is here, we are busy with his cases. जब जनरल साहब जाते थे दिल्ली में, एमएचए को पता चल जाता था कि आज जो है जनरल सुशील कुमार साहब आया हुआ है। वो पूरा क्लर्क क्या करते थे, आसाम राइफल का फाइल के ऊपर काम करना शुरू करता था, क्योंकि जनरल साहब मिनिस्ट्री में जाके यह तय करता था, यह सुनिश्चित करता था कि फाइल पूरा क्लियर्ड हुआ है, जो पेंडिंग पड़ा हुआ है वहाँ पे। Appreciate those who found solutions and dislike those who argued. वो क्या करते थे, जो सॉल्यूशन जो देता है कोई भी उनका सबॉर्डिनेट, कोई ऑफिसर, स्टाफ ऑफिसर हो गया, उसको अप्रिशिएट करता था। जो आर्ग्यूमेंट करता था, आर्ग्यूमेंट का मतलब क्या है कि वो आंसर तो उसको, उनको पता नहीं है। जैसे कि for example who argued how a thing cannot be done, क्योंकि ये देखिए यूजुअली नेगेटिविटी कहीं बहुत सारा जगह पे है हमारे दफ्तरों में, कैसे ये काम को नहीं करना चाहिए। देखिए इस प्रकार के जो मेंटेलिटी है उनसे वो नाराज़ रहता था। बोला powers delegated fully exercised and not play safe. जो डेलीगेट जो करता है, जो वो सार बताते हैं दूसरों को कि ये काम करना है, उसको जो है इंश्योर करता था कि वो कंप्लीट हुआ है या नहीं। Provided quick and timely decision so essential for the staff officers. अगर स्टाफ ऑफिसर को कोई भी डिसीजन देना है तो तुरंत जो है प्रोवाइड करता था जनरल साहब, ये नहीं कि टालते टालते वो काम जो है ढीला हो जाता था। रेस्पेक्टिंग वार वेटरन्स, जो वार वेटरन्स होता था जिनको गैलेंट्री अवार्ड मिला हुआ है, उनको काफ़ी रेस्पेक्ट करता था। एक बार क्या हुआ देखिए, respect for the old bureau specially when war veterans declared heroes was immense, decorated heroes are immense, जो कि डेकोरेटेड जो हीरोज है वेटरन्स, उनको काफ़ी वो जो है रेस्पेक्ट करता था। I remember the general giving helicopter lift to our heroes M B Rai and Ganju Lama in spite of all opposition from the pilots. देखिए ADC साहब बताते हैं, उनको ये याद है एक बार क्या होता है, दो जो मैंने नाम बताया वार वेटरन्स, उनको हेलीकॉप्टर में लिफ्ट करने के लिए बताया था जनरल साहब ने, बशर्ते कि वो पायलट मना कर रहा था। तो पायलट को क्या बोलता है देखिए, he would get annoyed and say, general साहब सुशील कुमार नाराज़ हो गया और पायलट को बताया उन्होंने, the force has paid for the helicopter और the aircraft to so leave it to my discretion whom I want on board. बोलते हैं कि ये जो हेलीकॉप्टर है, जो भी फ्लाइट का जो असम राइफल्स ने पेमेंट किया है, या मेरे डिस्क्रिप्शन पर छोड़ दो, मैंने किसको जो है इस ऑन बोर्ड करना है, किसको मैंने जो है जहाज़ में लेके जाना है। देखिए इसी प्रकार जो है दो जो वार हीरो को उन्होंने एयरलिफ्ट किया था अपने जो हेलीकॉप्टर से। Another example of using his power to the hilt, देखिए ये दूसरा एग्जाम्पल है जो अपना पावर दिखाता था जनरल साहब, किसके लिए, वेलफेयर के लिए, जवान के वेलफेयर के लिए। और देखिए important towards accomplish accomplishing projects, pushed everyone to the hilt towards the goal. क्या करते थे, कोई भी जो प्रोजेक्ट है उनको कंप्लीट करने के लिए जो कुछ पॉसिबल है वह जो है वो उसके ऊपर जोर देता था। और फिर क्या होता है देखिए, कुछ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो असम राइफल में हुआ है उनके समय में, उसके बारे में बताता हूँ आपको। असम राइफल्स ग्रुप इंस्टीट्यूट आर्गिस उन्होंने शुरू किया था, जो प्रमोशन रुका हुआ था जैसे असिस्टेंट कमांडेंट वगैरह का, उन्होंने रीस्टार्ट किया देखिए। और उसके बाद जो है A R A R P S school उन्होंने खोला, हॉस्टल फैसिलिटी दिलाया, दिल्ली और गुवाहाटी में ट्रांसिट का फैसिलिटी उन उन्हीं ने ही शुरू किया था। और उसके अलावा जो ट्रांसपोर्टेशन बसेस वगैरह का देखिए वो भी उनके समय में यूनिटों में क्या था। मुझे भी याद है असम राइफल के फ्लैग कलर में बस का होता था, असम राइफल्स लिखा रहता था उस पर। उसके बाद जो है देखें इंट्रोडक्शन ऑफ इक्वेस्ट्रियल, जैसे कि घोड़े का जो एक सवारी का जो होता है इक्वेस्ट्रियल राइडिंग उन्होंने शुरू किया था। माउंटेनियरिंग देखिए पहाड़ में चढ़ने का, encouraging golf in the Assam Rifles were few of his brain child projects in which the AR excelled including football. जो स्पोर्ट्स में भी उन्होंने काफ़ी ध्यान दिया था, फुटबॉल वगैरह में जो असम राइफल्स का ट्रॉफियाँ मिलता था और जो भी प्रोजेक्ट उन्होंने किया देखिए। और उसके बाद क्या था देखिए, it was also General Sushil Kumar vision to update the history of Assam Rifle, जैसे मैंने कई बार बता चुका है। The Sentinels of the North East Assam Rifle जो किताब जो है, जो मेजर जनरल पी के पालित, डी के पालित द्वारा लिखा गया, उन्होंने ही इनिशिएट किया था और जो कि बाद में उनके जाने के बाद ही पब्लिश हुआ था। और ये देखिए, for generals total in involvement towards welfare of the Assam Rifle one could always overhear. देखिए जनरल सुशील कुमार ऐसे उनका कोई वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं था देखिए, फुल टाइम जो टेन्योर उन्होंने किया असम राइफल के वेलफेयर के पीछे पड़ा रहा। और यह सुनने में आता था, लोग क्या बोलते थे देखिए, एडीजी बोलते हैं, सॉरी जो ADC साहब जो बोलते हैं, DGs come and go but General Sushil Kumar worked for us and who will look after us once he goes. बोलते थे कि डीजी आते हैं जाते हैं, लेकिन जनरल सुशील कुमार सर ने हमारे लिए काम किया, उनके जाने के बाद कौन हमारा वेलफेयर देखेगा, ऐसे लोग बोलते थे। और लास्ट में क्या होता है देखिए, during the farewell I was witness to troops crying, touching his feet and shouting हमारे भगवान की जय। ADC साहब बोलते हैं कि जब फेयरवेल हो रहा था जनरल सुशील कुमार का, लोग जो चिल्ला रहे थे और उनका पाँव पकड़ के बोल बोल रहे थे कि हमारे भगवान की जय, यानी कि भगवान से तुलना किया था। एक्चुअल में भगवान था, क्योंकि रिटायरमेंट के बाद मैं हम जब जाते थे एसोसिएशन के, जब मेंटर थे सर, कई बार हमने मिला है और ऑनेस्ट टू द हिल्ट हम बोल सकते हैं, इतने अच्छे ऑनेस्ट ईमानदार ऑफिसर था जनरल सुशील कुमार। एक छोटा सा फ्लैट में रहता था, कई बार हम गए उनसे मिलने के लिए। तो इस प्रकार का जो ऑफिसर था, और क्या बोलते हैं लास्ट में, and that was the end of the golden era of Assam Rifles, यानी कि उनका फेयरवेल होके जाने को क्या बोलते हैं ADC, वह जो है समाप्त था ये गोल्डन ईरा। लेकिन आज हम देखते हैं देखिए हमारे साथ जनरल लखेरा साहब आए हैं, अभी प्रमोशन हो गया है, उनका काफ़ी समय है और हमें पूरी आशा है, वो काफ़ी वेलफेयर ओरिएंटेड है, उनके ऊपर काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उन्होंने मुझे लेटर लिखा है और हमने उनको इनवाइट भी किया है कि टेंथ AGM में हमारे आएंगे, क्योंकि हम जो है पोस्टमसली तीन जो हमारे जो इम्पोर्टेंट सदस्य जो हमारे बीच नहीं है, जनरल सुशील कुमार sir, commandant Yadav और प्रसन्ना जी, इन तीनों को हम पोस्टमसली ऑनर कर रहे हैं एक मेमेंटो देके। और जैसे मैंने आज बताया, हमारा बहुत ही बिफिटिंग जो सदस्य है, जो हमारे लिए काम किया है, हमारे पुण्य पूज्य लेफ्टिनेंट जनरल सुशील कुमार सर, उनके नाम पे general Sushil Kumar memorial award for excellent, इसके हम प्रपोजल इस टेंथ AGM में रखेंगे। आप सभी ने सपोर्ट करना है और कमेंट्स में लिखिए हमारा डिसीजन कैसा है करके। आज तक इतना ही। जय हिंद, जय आर्यवा, जय भारत माता, SATYA MEVA JAITE।